नमस्कार मैं शातंदर कुमार सिंग इन दिनों कोलेरियों में कोला खधानों में या यूं कहें कि कोल इंडिया समेथ अनुसांगी इकायों में जेबी सी सी आई काफी चर्चम है जेबी सी सी आई का अगठान इन टक को छोड़कर चार केंद्रे यूनियन के परतिनिधियों को लेकर किया गया है इसमें HMS, BMS, C2, ATAC ये चारों यूनियन के परतिनिधियों को उसमें सामिल किया गया है इसलिए कि ये सभी मेंबरान और परवंधन के लोग, परवंधन की तरफ से 14 और इनके तरफ से 14 सदस्यों को सामिल किया गया है जिसे कि NCWA 11 हमी का समझाता हो सके सभी यूनियन के लोग संजुक तुरूप से एजंडा तियार कर रखा है और इस एजंडे पर परवंधन से बाचित होनी है, इसकी तीथी तो अभी तैर नहीं की गई है अधिकारिक तोर पे, लेकिन चर्चा है कि जल्दी हो जाएगा, बैठक हो जानी चाहिए अब हम जड़ा थोड़ा हट करके बात करें और ये कहें कि अब तक हमने जितने भी ट्रेड इूनियनिस्ट हैं, विटनर, उन लोगों से उनने बात करी है और बात करने के बात सबों ने यह कहा है कि कोल इंडिया एवं उनके अनुसंगी इकाईयों में भरस्टाचार है चलिए अच्छी बात है, केवल कोल इंडिया के अधिकारियों में ही भरस्टाचार नहीं है, केवल अधिकारी ही भरस्ट नहीं है या अधिकारी ही अनाधेकरित रूप से गैर समयधानिक रूप से पैशे का लिंदन करते हैं बलकि जेवी सी सी आई के जो मिंबर है वे कलपिक खास कर जेवी सी सी आई में दो तरह के मिंबर सहमिल के जाते हैं एक मेंन मिंबर होते हैं जो वरिये पदादिकारी होते हैं यूनियन के और एक होते हैं वे कलपिक वे कलपिक से दस्यों का चायान आपने सुना होगा आपने देखा होगा कि कई एक ट्रेड यूनियन में पिछले दस में वेतन समझाथे में जो जेबी सिसी आइ के मिंबरान थे और इस बार के मेंबरस में तब्दिली कर दी गई है काई लोग बदल दिए गए है काफी इस बात को लेकर चर्चा रहा कि JVCCI के जो वेकल्पिक सदस्ट है जो वेकल्पिक सदस्ट बनाया गया है कई टे डूनियन के लोगों ने उस मेंबर्स की सदस्टा को बेचा है कैसे बेचा है कोई सबजी और कोई रासन तो है नहीं कि बेच देंगे जी हाँ आपका सवाल सही है लेकिन यह सवाल है और यह पुक्था पर्मान है और इसका खुलासा JVCCI के एक वरिष्ट नेता ने कर दिया है कि पैसे लेकर मेंबर्स बना दिये गए हैं जिन्हें कि ना तो अंदोलन का अनुभा है स्रमिक अंदोलन का ना उन्हें स्रमिकों की समस्याओं कि से ओगत हुए हैं लोग जिनके यूं कहें कि उन्होंने तो अस्वस्ट कहा कि जिनके दूज के दाप नहीं टूटे हैं उन्हें जेभी जिनके मैं जिसा के मिम्बर बना दिया गया जहां टॉप रैंग के अधिकारी बैठे़ और यह तो रेंग के सर्वीक सगंठन की लोग बैठते हैं तो आप खुदी अंधाज लगा लिजिए कि कैसे कैसे लोग स्रेमिक सांखथन में जब इसी साय के मिम्मस बने हैं तो ऐसी स्थिति में सलम को कि कितनी समस्याओं का समधान होगा ये उपर वाला ही जाना है लेकिन नीचे वाले को भी जानना होगा अखिर जीन लोगों ने पैसे लेकर इसको बेचा है सीट को हलागे पूछने के बाद वह असपस तो नहीं करते लेकिन कहते हैं कि नहीं ऐसी बात नहीं है लेकिन है क्यों है इसलिए है कि पूल इंडेस्ट्री ही नहीं बलकि अन्युद्योगों में स्राइमकों के हित में लड़ने वाला एक संगठन है एटक जो बाम मोर्चा से रिलेटेड है यह बाम मोर्चा के विचाधारा से यह प्रभावित है और उसने एक नहीं कई आंदोलनों को संचालित किया है और मज़दूरों का हक वा अधिका दिला है ऐसे संगठन के एक वरिये नेता अगर कहते हैं तो उनके बातों को नजर अंदाज नहीं किया सकते है एटके रास्टिया धक्ष प्रभिंद्र कुमार ने कहा है कि पैसे लेकर सदस्ता दी गई है लोगों को ऐसे में हम कर सकते हैं कि जब इसी सियाई के जो वरिष्ट मेंबर्स हैं उन लोगों ने वैकल्पिक सदस्तों को बनाने के लिए उस सीट को बेच दिया है एक संगठन है जिसमें वैकल्पिक सदस्त के रूप में लेने के लिए वैकल्पिक सदस्त बनाने के लिए रासी की डिमांड की गई जब उन्होंने रासी देने से इंकार तो नहीं किया असमर्सता जिताई तो उनका नाम हटा दिया गया था हलाकि बाद में उनके नाम को जोड़ दिया गया था संभावना है उन्हें जो वरिष्ट नेता हैं उनके पास पैसे पहुच गया होंगे कि अब सवाल यहां यह है कि जेबी सीसी आइज जो फूल इंडिया का टॉप प्रेंक का कमिटी है उसमें उएसे अनभवहीन लोगों को सामिल कर दिया जाएगा जिन्हें मजदूरों की समस्याओं से कोई मतलब कभी नहीं रहा है तो कैसे होगा मजदूरों की समस्याओं का समधा संजुक्त एजंडा भी लोगों ने बना रखा है और संजुक्त एजंड़ा जो बनाया है लोगों ने उसमें भी वरिये नेता लोगी थे कनी नेताओं को उसमें नहीं रखा गया कि भाई बाद में इनको जबी सिस्या के बैठक में हम लोग बुलाएंगे चलिए अच्छी बात है उन्होंने जो भी किया हो लेकिन इसका असर निश्चित तोर पर हमारे कोल इंडस्ट्री पर पड़ेगा और बहुत सारी चीज़े हैं जो सामने आता नजर आएगा निताओं ने तो यहां तक कई निताओं ने कहा बगएर नाम नहीं लेने की उन्होंने कहा कि देखिए हम भी कॉल फिल्ड से हैं और कोईला समाथ से हैं मजदूरों के समाथ से हैं अगर हमारा नाम ले लीजेगा तो हमें प्रसानी हो सकती है उन लोगों ने अस्पस्ट कहा है कि जो भी पैसे दे करके सतस्य बनेगा वह निश्चित तोर पर जितना पैसा दिया है उतनी वहाही तो करेगा इसको कमाना है कि अगर आपको कूल इंडस्ट्री में पैसे ज्यादा कमाने हैं अधिकारियों पर धौंस दिखाने हैं तो एन के इन प्राकारेना आप जेवी सिस्याई के सदस बन जाएं फिर देखिए आपका रुत्वा कहां चला जाता है फिर देखिए आपकी एसो अराम कहां से कहां पहुंच जाएंगे आप तो कहने का मतलब यह है कि अगर जेवी सिस्याई के सदस्य ता बेची जाएगी अभी की अगर यही सिती बनी रही तो आने वाले समय में जेवी सिस्याई के सदस्यों का क्या महतु रह जाएगा यह शर्विदितर यह समझने और जानने के चीज़ है क्योंकि इसमें जो भी ने लोग जाएंगे जो अनवाविहीन रहेंगे या जिनको नहीं जानकारी होगी वो आर्थिक लाब लेने का प्रयास करेंगे और आर्थिक लाब लेने के लिए एक नेता ने तो यहां तक कह दिया कि एक संगठन के वरिये नेताओं के पास एक लाख दो लाख नहीं बलकि कई कलोरों के मालिक है वो जब ट्रेड उनियन में नहीं थे तो उसके पहले उनकी स्थिति आप अंदाज लगा लेजिए या उसकी जाच करा दीजए और ट्रेड उनियन में आने के बाद उन्होंने कितनी संपती बनाई इसकी भी जांच कराई जाए तो यह पता चल जाएगा कि उन्होंने ट्रेड उनियन में आने के बाद कितने पैसे की उगाही कि कि आये इस अंबंद में हम थोड़ी सी गुब ठुब कर लें एट्टक के रास्टिये अध्यक्सरा में अंदर कुमार जी से उन्होंने जो कहा है को मैं आपको सुनाता हूं जो अभी क्या हुआ जब जब जबी सीश्यकर समय आ गया जी तो कोईला ख़डान का मुर्दा भी ख़ड़ा हो गया कि हमको भी मेंबर ब्राओं जी तो इसमें अखबार में नाम आता है तो और तुशी होती है कि में भारी नेता हूं मेरा नाम मैं तो नाम सपाता नहीं जो लोग है मुर्दे लोग है उटकर खड़े हो गये हैं उनकर नाम सब रहा है जिनका दूद कर दांत नहीं तूटा है जी वह में मेंबर हो रहे हैं तो आप क्या किया जाए कि इस हमको लगता है कि आसर पड़े अब को बैठाक नाम รव नहीं करने け अधि करते हैं नोधा यह दो जितने हूँ बात करते हैं बात करने के थोड़ी में में बंते हैं इस वात के लिए में बनते हैं यह बात इस बहुत है आफ नाम लेकर नहीं बोलना चाहते हैं जो कुछ नहीं आता है उभी में बन जाता है वही हम को भी लगाए कि यह से एक है धनबाद के मानंदें अब उनको इसे वह सामिल किया गया है आप बताई है तो एक संग ठान नाम नहीं लेंगे तो आप भी नहीं ले रहा हूं अगर दोनों बात बूजे रहेंगे इसको बोल लेंगे तो आप अपर पर्षानी तो हो गई ना अब जो हो इसमें हमारा क्या का सुझा है हमको कहा गया किसी संग्ठन को कि चार गुना हो देना है तो तो हमको जो पैसा देगा नहीं देंगा पैसा पर मेंबर बन रहा है क्या तो पैसा पर भी मेंबर बनता है जेवी शीशिय के सदस पैसे पर भी बनते हैं कि आपको लोंक नहीं मालूम है मालूम तो है लेकिन एक सदस तो बोल रहा था कि हमसे पांच लाग रिश्य मांगा गया नहीं तो हम्रा नाम कट गया अब ही पूझे तब आपको मालूम है ताम से पूछते हैं तो वह जो है लास में दिया हूं बन गया अगला जो है का सदस बनने के लिए या बेकल्पिक सदस बनने के लिए पैसे के भी भुणका है अब है को कमाई भी होगा ना तब तो पैसा दे रहा है सब कमाई है कमाई होते ही है में बारी मेंबर होटिया कि व आगला तो जेए शेख सदस आया है आप लोग कर दी तो लिखते हैं पे लिखते हैं एखभर में भुणके लिखते हैं जेएए शेख सदस आया मेरा इमेंद क्यां गया जी हम क्यांजे विशिशे के सदस एकाद को मैंना मतेस हो जाए तो कमाई सब निखाज जाएगी किलाज से करिया हुआ है नहीं ठीक हो दोगों ने ट्रेड मना दिया उनियम खतम हो गया ट्रेड हो गया बीजनेस है जी अब जो लीडर्स लोग हैं अब मैं नाम ही लेकर बोलता हूं जैसे हमारे से में इसके हैं अफुलाल पांडे जी दूचार सौ क्रोड के मालिक हैं जी अभी उन्हें नेता बन गए हैं राजनारों के इस्व पुत्र हजार क्रोड हजार से ज़्यादा के मालिक हैं जी अब जी इसके दान भी दिव हैं जी आल भः मजो नों के भलाई भी करें जी अब जी महां जी खराणे उन्दी आफ़ल से निया रागवेंदर हिया स्फ़द जी जी अब चिकादार है् रावानंदा में ठीकेंदर देस्ट़ते हैव राखवेंदर अच्छा हाँ तो आप लोग बुरुबक हैं कि जिन्गी बिता दिये कुछ नहीं किये अब क्या करेंगे बुड़ापा में तो माल जी कि उमर भी डल गया है उसी साथ में क्या करें अब अन्तिन समय में तो अब यह अब क्या करें तो अब यह एक सिले मैंने का इनका को इलाका दान का मैं ट्री यूंट यह लोगों ने नया सेक्शन आ रहा है जो जानता नहीं है जो किसे नित्याग और तपरस्या नहीं किया नहीं है वहीं नेता बन गया अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आपको देश विदेश तक की खबरों से अपडेट रख सकें स्वादेश वानी